Hello and welcome to the DevjuClasses। आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल DEVJU CLASSES में स्वागत है। आपका बोर्ड के Exam का डेट नज़दीक आज आ रहा है, उसी को ध्यान में रखते हुए हम आपके लिए इम्पॉर्टेंट MCQs के सीरीज़ को लेकर के उपस्थित हुए हैं। इस वीडियो में हम लोग science के इम्पॉर्टेंट MCQs को देखेंगे, इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। आपका जो 30 मार्क्स का क्वेश्चन होगा उसके लिए आप यहाँ से पूरी तरह से इस जो ये सीरीज है, अगर आप इस सीरीज़ को देख लेंगे तो एक भी मार्क्स नहीं छूटेगा, है ना। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें। अपने दोस्तों के बीच में भी इसे शेयर कर दें ताकि अधिक से अधिक, अ, बच्चे इससे लाभान्वित हो सकें। दूसरा चीज़ कि इसका part 1 ऑलरेडी आ चुका है। कल हम लोग इसका part 1 देखे थे, MCQs को देखे थे, उसमें केमिस्ट्री के पूरे पोर्शंस को हम लोगों ने देखा था। तो अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, आप जा कर के उसे देख सकते हैं प्लेलिस्ट में से। चलिए हम लोग इस वीडियो में हम लोग part 2 यानी VVI questions के जो रेस्ट क्वेश्चंस बचे हुए हैं उसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में कौन उत्सर्जी अंग है? ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ है कि इनमें से कौन जो है वो उत्सर्जी अंग है, ठीक है। चलिए, तो उत्सर्जी अंग कौन सा है इसमें? उत्सर्जी यानी एक्सक्रीटरी ऑर्गन, ठीक है, एक्सक्रीटरी ऑर्गन यानी उत्सर्जन का काम करे, उत्सर्जन तंत्र का अंग है। तो आपके ऑप्शंस क्या है? वृक्क, अग्नाशय, आँख, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो आप जल्दी से आंसर करें। सही है, इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए यानी वृक्क यानी किडनी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखें। मनुष्य में एक वृक्क एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है, ठीक है। सेम क्वेश्चन है, उसी वही क्वेश्चन है जो अभी प्रीवियस क्वेश्चन था, थोड़ा सा चेंज हो गया है ये। इसके ऑप्शंस कौन-कौन है? पोषण, श्वसन, उत्सर्जन, परिवहन। जल्दी जल्दी बताइए इसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है। कमेंट सेक्शन में आप इसका आंसर बताइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। पादप में जाइलम उत्तरदायी है, ठीक है। पादप में दो टिश्यू, दो ऊतक है, एक जाइलम, ठीक है, और दूसरा जो है वो फ्लोएम। जिन दो ऊतक के बारे में हम लोगों को क्लास टेंथ में पढ़ना है, एक क्या है जाइलम और दूसरा क्या है फ्लोएम, ठीक है।
ये कैरियर्स के रूप में है, ये ऊतक जो है वो कैरियर के रूप में है। ये क्या करते हैं, वहन करते हैं। क्या क्या वहन करते हैं? तो जाइलम जो है वो जल वहन करता है और लवण वहन करता है, ठीक है, जल और लवण, खनिज लवण। और फ्लोएम जो है वो क्या करता है, भोजन, भोजन का वहन करता है। फ्लोएम क्या करता है, भोजन का वहन करता है, ठीक है। तो जाइलम हो गया जल, ज यानी जाइलम यानी जल, तो याद रहेगा जल और लवण, ठीक है। और फ्लोएम जो है वो, फ्लोएम मतलब फूड, ठीक है, फ्लोएम यानी फूड, तो फूड यानी भोजन, तो फ्लोएम क्या करता है, भोजन को कैरी करता है, ठीक है। इसे दूसरा क्वेश्चन क्या बनता है, जाइलम जो है वो ऊपरी मुखी है। क्या है, ऊपरी मुखी। ऊपरी मुखी कहने का मतलब जाइलम जो जल को केवल नीचे से ऊपर की ओर ले जा सकता है, ठीक है। लेकिन फ्लोएम जो है, फ्लोएम ऊतक जो है, फ्लोएम टिश्यू जो है वो भोजन को ऊपर और नीचे, है ना, ऊपर में भी ले जा सकता है और नीचे में भी ले जा सकता है, कैरी कर सकता है। तो इसलिए इसको ऊपरी मुखी भी और अधोमुखी दोनों कार्य करता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे जाइलम केवल ऊपर की ओर ले जाएगा जल को और फ्लोएम जो है वो भोजन को ऊपर और नीचे दोनों की ओर ले जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले इसका सही आंसर देख लेते हैं। आपको पता चल गया होगा कि पादप जाइलम उत्तरदायी है, ठीक है। आप आंसर करें जल्दी। तो पादप जाइलम किसके लिए उत्तरदायी है? तो जल के वहन के लिए, ठीक है, जल का वहन के लिए, ठीक है। भोजन का वहन, तो ये, ये भोजन का वहन कौन करेगा? फ्लोएम, ठीक है। चलिए बाकी ये दोनों ऑप्शंस नहीं होंगे, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, जल का वहन, ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर। चलिए आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। स्वपोषी पोषण के लिए which is necessary for autotrophic nutrition. Autotrophic nutrition के लिए कौन इंपॉर्टेंट है? तो स्वपोषी पोषण के लिए ऑप्शन क्या क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल, ठीक है। दूसरा है क्लोरोफिल, तीसरा सूर्य का प्रकाश, और आपके चौथा ऑप्शन है वो ऑप्शन है वो है उपरोक्त सभी, है ना। तो क्या होगा? इनमें से सभी, ठीक है। पौधे जो हैं वो क्या करते हैं? सी ओ टू ले लेते हैं, है ना, और जल और सनलाइट, ठीक है, ठीक है, सूर्य का प्रकाश। तो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल में, क्लोरोफिल स्थान है, है ना, क्या बनाता है? ग्लूकोज का निर्माण करता है, C six H twelve O six plus ओ टू यानी ऑक्सीजन प्लस जल, ऊर्जा, सॉरी फिर ऊर्जा। क्लियर है? तो क्या क्या दे रहा है? C six H twelve O six, ठीक है, फिर ऑक्सीजन दे रहा है, ऑक्सीजन के साथ साथ क्या दे रहा है? ऊर्जा दे रहा है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, इस चीज़ को, ठीक है। क्या क्या दे रहा है एक बार फिर से देखें, ऊर्जा है, फिर यहाँ पे क्या है? वाटर, जल भी, जल दे रहा है, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल मिल रहा है सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, क्लोरोफिल में प्रेजेंट रहता है, है ना। वहाँ पे क्या होता है, ये दोनों मिल करके भोजन बनाते हैं। तो भोजन में क्या निर्माण होता है, किस चीज़ का? तो ग्लूकोज का, C six H twelve O six. Glucose का सूत्र क्या है? C six H twelve O six. Glucose का सूत्र भी आ सकता है, ठीक है। और ग्लूकोज के साथ साथ क्या देता है? ऑक्सीजन देता है, और ऑक्सीजन के साथ साथ जल देता है, ठीक है, जल, है ना। चलिए, तो ये हुआ ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन यानी स्वपोषी पोषण, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षुद्रांत्र में प्रोटीन का पाचन किस एंजाइम द्वारा होता है? चलिए अब इस क्वेश्चन में देखिए क्या क्या है। एंजाइम की जब बात हो रही है तो जल्दी से हम लोग रिवाइज कर लेते हैं एक चीज़, उसके बाद हम लोग इस क्वेश्चन पे आएंगे। क्या क्या है। जब पाचन तंत्र की बात करेंगे तो भोजन सबसे पहले लार, है ना, यहाँ पे लार जो है मुंह में, है ना, वो लार जो है उसमें एक एंजाइम है जिसका नाम है एमाइलेज या टायलिन, एमाइलेज या फिर टायलिन। ये क्या करता है, ये एंजाइम जो है वो ग्लूकोज, सॉरी स्टार्च, स्टार्च यानी कार्बोहाइड्रेट, स्टार्च को, एक तरह का कार्बोहाइड्रेट है स्टार्च, है ना, उसको क्या करता है, तोड़ता है, किसमें, माल्टोस में। किसमें तोड़ेगा, माल्टोस में, ठीक है। ये कहाँ है, ये एंजाइम जो है वो कहाँ मौजूद है, ये एंजाइम मौजूद है आपके लार में, लार ग्रंथि से निकलता है, ठीक है। चलिए उसके बाद जब यहाँ से निकलने के बाद फिर भोजन जाता है कहाँ, अमाशय में। कहाँ जाएगा, अमाशय में। और अमाशय में क्या है, एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल वहाँ निकलता है, ठीक है, जठर रस। और वही जठर ग्रंथि के द्वारा वहाँ पे जो मौजूद है अमाशय, अमाशय में ही एक एंजाइम्स का सेक्रेशन होता है जिसका नाम है पेप्सिन। कौन सा एंजाइम है, पेप्सिन। नोट करते चलेंगे। पेप्सिन का काम क्या है, प्रोटीन को तोड़ता है। किसको तोड़ेगा, प्रोटीन को तोड़ेगा, ठीक है, किसमें, प्रोटीन को तोड़ेगा, पॉलीपेप्टाइड्स में, ठीक है, पेप्टोन्स में।
क्लियर है? ये किसका काम है? पेप्सिन का काम है। ये कहाँ मौजूद है? आमाशय में मौजूद है। फिर आमाशय के बाद भोजन जो है वो जाएगा आपका छोटी आंत में। कहाँ जाएगा? छोटी आंत यानी क्षुद्रांत्र में। ठीक है, छोटी आंत यानी क्षुद्रांत्र में। तो क्षुद्रांत्र में जब जाएगा तो उसके जो क्षुद्रांत्र जो है तीन भाग में विभाजित है। ठीक है, क्षुद्रांत्र जो है वो कितने भाग में विभाजित है? विभाजित है तीन भाग में। ठीक है, तो सबसे ऊपर वाला भाग ड्यूडेनम, जेजेनम, फिर इलियम। तो ड्यूडेनम में ही है ना पैंक अग्नाशय से तीन एंजाइम्स आते हैं। अग्नाशय से कितने एंजाइम्स आते हैं? तीन एंजाइम्स आते हैं। कौन? लाइपेज, ठीक है, हिंदी में भी लाइपेज, फिर एमाइलेज और तीसरा जो है वो ट्रिप्सिन। ठीक है, लात याद रखिएगा, एल ए टी, है ना, लाइपेज, एमाइलेज, ट्रिप्सिन। लाइपेज का काम क्या है? ये वसा को तोड़ता है वसा अम्ल में। क्या करता है? वसा को तोड़ता है वसा अम्ल में। एमाइलेज का काम क्या है? एमाइलेज जो है वो कार्बोहाइड्रेट्स को तोड़ता है। कार्बोहाइड्रेट्स यानी समझिए स्टार्च को तोड़ता है। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स को तोड़ता है या स्टार्च को तोड़ता है, एक ही चीज़, उसी का अंग है। और ट्रिप्सिन जो है वो क्या करता है? वो प्रोटीन को तोड़ता है। क्या करता है? प्रोटीन को तोड़ता है। ठीक है, तो लाइपेज वसा को तोड़ता है वसा अम्ल में या ग्लिसरॉल में। एमाइलेज स्टार्च यानी कार्बोहाइड्रेट्स को तोड़ता है किसमें? ग्लूकोज में। और ट्रिप्सिन जो है वो क्या करता है? प्रोटीन को तोड़ता है किसमें? पॉलीपेप्टाइड्स में। क्लियर है? ये तीनों कहाँ से आ रहे हैं? ये जो लात जो एंजाइम है लाइपेज, एमाइलेज, ट्रिप्सिन, ये आ रहे हैं आपके अग्नाशय से। कहाँ से आ रहे हैं? अग्नाशय। अग्नाशय यानी पैंक्रियाज, अग्नाशय यानी पैंक्रियाज से। ठीक है, चलिए इसके बाद, इसके बाद क्या है? इसके बाद देखिए आप आ, एक चीज़ यहाँ पे और एक फैक्ट याद रखिए कि लीवर जो है यकृत पीत का श्रावण स्रवण करता है। क्या करता है? पीत को स्रावित करता है। और ये जो पीत है यकृत, इसको स्रावित करके कहाँ पे इसको रखता है? पित्ताशय में। कहाँ पे? पित्ताशय में। ठीक है, तो भोजन जैसे ही कहाँ से? अमाशय से निकलता है। अमाशय से निकलने के बाद भोजन जो है वो पित्ताशय से निकला हुआ पीत से मिलता है। क्लियर है? चलिए उसके आगे क्षुद्रांत्र जो है, क्षुद्रांत्र जो है वो पांच एंजाइम्स को सेक्रेट करता है। कितना एंजाइम्स को? पांच। इरेप्सिन, ठीक है, फिर सुक्रेज, फिर माल्टेज, ठीक है, फिर लैक्टेज और फिर लाइपेज। तो इरेप्सिन जो है वो ट्रिप्सिन जैसा कार्य है, ये भी क्या करता है, प्रोटीन को तोड़ता है। क्या करेगा, प्रोटीन को तोड़ेगा किसमें, एमिनो एसिड में, ठीक है। उसके बाद सुक्रेज जो है वो सुक्रोज को तोड़ेगा, सुक्रोज को नाम उसी नाम से है, सुक्रोज को तोड़ेगा किसमें, ग्लूकोज में और फ्रुक्टोज में। माल्टेज जो है वो क्या करेगा, माल्टोज को तोड़ेगा, किसमें तोड़ेगा माल्टोज को, ग्लूकोज और ग्लूकोज में। लैक्टेज जो है वो भी क्या करता है, वो तोड़ता है किसको, लैक्टोज को। किसको तोड़ेगा, लैक्टोज को। किसमें तोड़ेगा, ग्लूकोज और ग्लैक्टोज में, ग्लूकोज और ग्लैक्टोज में। और लाइपेज जो है वहाँ पे भी किसमें, अग्नाशय से जो आता था उसमें भी लाइपेज जो है, लाइपेज का काम क्या है, वसा को तोड़ना, वसा को क्या करना, तोड़ना। क्लियर है, वसा है ये फैट्स को तोड़ता है किसमें, फैटी एसिड्स यानी ग्लिसरॉल में। क्लियर है। चलिए तो क्षुद्रांत अब आइए, ये सारे एंजाइम्स हैं जो जहाँ जहाँ, अ, सारे पाचन तंत्र में निकलते हैं और यूज होते हैं, ठीक है, इतना आप ध्यान में रखेंगे। अच्छा, पाचन तंत्र से एक और क्वेश्चन क्या बन सकता है कि फैक्ट की जब बात करेंगे तो टोटल एलिमेंट्री कैनाल यानी आहार नाल जो है वो उसकी लंबाई है 9 मीटर, ठीक है। और जो स्मॉल इंटेस्टाइन है यानी क्षुद्रांत्र है उसका लंबाई जो होता है 6 से 7 मीटर होता है। क्लियर है। अच्छा, और क्या इससे बन सकता है कि क्षुद्रांत्र में, ठीक है, ये जो क्षुद्रांत्र है, क्षुद्रांत में एक प्रवर्ध पाया जाता है, है ना, उंगली संरचना, उंगली के जैसे संरचना जैसा का प्रवर्ध पाया जाता है, है ना, जिसे क्या कहते हैं, दीर्घरोम। क्या बोलते हैं, दीर्घ रोम। क्लियर है। फिर इस दीर्घ रोम को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, विल्ली। क्या बोलते हैं, विल्ली। फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है जिसे क्या बोलते हैं, विल्ली या, अ, उंगली, है ना, जैसा प्रवर्ध है उसको हम लोग बोलते हैं दीर्घ रोम। क्लियर है। ये इसका काम क्या है, ये क्षेत्रफल को बढ़ाता है ताकि अवशोषण ज़्यादा देर तक हो सके। क्लियर है। चलिए अब आइए हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। क्षुद्रांत्र में, क्षुद्रांत्र में प्रोटीन का पाचन किस एंजाइम द्वारा होता है? तो क्षुद्रांत में ट्रिप्सिन, पेप्सिन, एमाइलेज, लाइपेज। तो यहाँ पे ये जो तीनों है ये है आपका किससे निकलता है, ये अग्नाशय से, ठीक है। और पेप्सिन कहाँ से निकलता है, अमाशय से। लेकिन ये जो ट्रिप्सिन है, ठीक है, जो इरेप्सिन का काम है किसमें, क्षुद्रांत में, यानी इरेप्सिन का काम ट्रिप्सिन जैसा ही है। इरेप्सिन इसमें ऑप्शन में है नहीं, तो अगर इरेप्सिन नहीं है तो आप मारेंगे किसमें, ट्रिप्सिन में, ठीक है। अगर इरेप्सिन रहता तो आप किसमें करते, इरेप्सिन में। क्लियर है। चलिए, तो क्षुद्रांत में प्रोटीन का पाचन किस एंजाइम द्वारा होता है, किसके द्वारा, ट्रिप्सिन के द्वारा, ठीक है। एमाइलेज का काम क्या है, ये स्टार्च को तोड़ता है, और लाइपेज का काम क्या है, ये वसा को तोड़ता है। क्लियर है। पेप्सिन का काम क्या है, ये भी प्रोटीन को तोड़ता है, ये भी प्रोटीन को तोड़ता है, लेकिन ये कहाँ निकलता है, ये निकलता है अमाशय में। कहाँ निकलता है, अमाशय में। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट देखिए, पाइरुवेट के विखंडन से यह कार्बन डाइऑक्साइड जल तथा ऊर्जा देता है, यह क्रिया कहाँ होती है। चलिए थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में जानेंगे। इसमें तीन कंडीशन है, क्या-क्या कंडीशन है कि सबसे पहले ग्लूकोज जो है, सबसे पहले क्या है, ग्लूकोज जो है, एक मिनट, ग्लूकोज जो है वो क्या करता है, हाँ चलिए, ग्लूकोज जो है वो पाइरुवेट में टूटता है। किसमें टूटता है, पाइरुवेट, पाइरुवेट। और ये जो पाइरुवेट में टूटता है ये कहाँ होता है, कोशिका द्रव्य में। किसमें होता है, कोशिका द्रव्य में। कोशिका द्रव्य यानी साइटोप्लाज्म। कहाँ होता है, साइटोप्लाज्म। ठीक है, याद रखिएगा। ग्लूकोज कहाँ टूटेगा, वो पाइरुवेट में विखंडन होगा उसका, कहाँ पे, कोशिका द्रव्य में, ठीक है, यानी साइटोप्लाज्म। अब पाइरुवेट में टूटेगा तो पाइरुवेट में तीन कंडीशन होगा। पाइरुवेट में पायरू पाइरुवेट जो है वो भी तीन तरह से टूटेगा। कहाँ कहाँ, पहला चीज़ ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, ऑक्सीजन नहीं रहेगा तब। दूसरा जब ऑक्सीजन रहेगा भरपूर मात्रा में तब, और तीसरा ऑक्सीजन का अभाव रहेगा। ऑक्सीजन का अभाव कहने का मतलब है कि कम मात्रा में रहेगा, O2 रहेगा लेकिन कम मात्रा में। क्लियर है। तो वो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में यानी ऑक्सीजन जब नहीं रहेगा, ये कहाँ होगा, ईस्ट में। कहाँ होगा, ईस्ट में होगा। तो क्या बनाएगा ईस्ट में, इथेनॉल बनाएगा। क्या बनाएगा, इथेनॉल। हिंदी में भी इथेनॉल ही बोलते हैं इसको, इथेनॉल बनाएगा, ठीक है। फिर कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा और फिर ऊर्जा देगा। श्वसन का काम ही है ऊर्जा देना, तो ऊर्जा देगा। बिना ऑक्सीजन के कहाँ किसमें होगा, ईस्ट में होगा। क्लियर है। दूसरा ऑक्सीजन भरपूर मात्रा में, तो ये कहाँ होगा, माइटोकॉन्ड्रिया में। कहाँ हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया।
माइटोकॉन्ड्रिया। ये कहाँ है माइटोकॉन्ड्रिया, कहाँ मिलता है? इसको पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं, बिजली घर कहते हैं। किसका? कोशिका का। और ये कहाँ मौजूद है? कोशिका में, ठीक है। तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। उसमें क्या होता है, जो पाइरुवेट है वो टूटता है किसमें? ऑक्सीजन में, ठीक है, ऑक्सीजन में टूटेगा और जल, ऑक्सीजन जल और ऊर्जा में टूटेगा। तो ऑक्सीजन कह रहे हैं, carbon dioxide, sorry, carbon dioxide जल और ऊर्जा में टूटेगा। कहाँ पे होगा ये? माइटोकॉन्ड्रिया में होगा। और कैसे होगा? ऑक्सीजन की प्रचुर मात्रा में होगा। क्लियर है? ऑक्सीजन कम मात्रा में रहेगा, यानी पूरी तरह से ऑक्सीजन उसे सप्लाई न मिले तो वो क्या करेगा? इतना तक तो आप कर लिए, इसको, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आगे चलिए। तीसरा जो कंडीशन है वो क्या है? ऑक्सीजन के अभाव। अभाव मतलब कम मात्रा में पहुंचे। तो जब कम मात्रा में पहुंचेगा तो ये कहाँ हो जाएगा? कोशिका। कहाँ की कोशिका? पेशीय कोशिका। कहाँ हो जाएगा? पेशीय, पेशी कोशि-, कोशिका। ये हो जाएगा आपका पेशी, पेशी कोशिका। अब पेशी कोशिका में जब होगा, मसल, मस्कुलर सेल में हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या होता है? पेशी कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया में क्या क्या बनता था? सी ओ टू, एच टू ओ और ऊर्जा। और यहाँ क्या बनेगा? लैक्टिक अम्ल। क्या बनेगा? लैक्टिक अम्ल, जिससे पैर क्या होने लगता है? टटाने, हम लोग एक भाषा में बोलते हैं टटाने, यानी दर्द करने लगता है ना, लैक्टिक अम्ल प्लस ऊर्जा। क्लियर है? तो ऑक्सीजन का जब अभाव होगा तो पेशी कोशिका जो होगा, मस्कुलर सेल होगा, उसमें लैक्टिक अम्ल बनेगा और ऊर्जा। क्लियर है? चलिए अब, अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। क्या है? पाइरुवेट के विखंडन से यह कार्बन डाइऑक्साइड जल तथा ऊर्जा देता है, यानी सी ओ टू दिया, एच टू ओ दिया और ऊर्जा दे दिया। कहाँ पे? पाइरुवेट का विखंडन में। और ये तब ये कहाँ होगा? ऑक्सीजन की उपस्थिति में होगा। और ऑक्सीजन की उपस्थिति कहाँ होगा? माइटोकॉन्ड्रिया में होगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? चलिए, पादप में फ्लोएम उत्तरदायी है, अभी हमने बताया आपको, जल्दी से इसका आंसर बताइए, कमेंट सेक्शन में आंसर रखिए। क्या होगा? पादप में फ्लोएम उत्तरदायी है, इसका आप आंसर कर लीजिए। ठीक है, चलिए कीजिए, हाँ ठीक है, है ना। क्या हो जाएगा? भोजन का वहन, वहन नहीं है ये वहन, यानी ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड। ठीक है, अच्छा फिर बताइए कि ये जो भोजन का वहन होगा वो कहाँ होगा? ऊपर की ओर होगा कि नीचे की ओर होगा?
कहाँ होगा? ऊपर और नीचे दोनों होगा। ठीक है, ऊपर और नीचे दोनों होगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। मनुष्य के हृदय कितने कोष्ठ में बांटा गया है? कोष्ठक कितना है मनुष्य का हृदय का, कितना चैम्बर है? ठीक है, मनुष्य के हृदय का कितना कोष्ठक है, यानी कितना चैम्बर है। तो मनुष्य के हृदय में कितने चैम्बर हैं? चार। ठीक है, कितने चैम्बर है? चार चैम्बर है, है ना। कौन कौन से चार हैं? ये हो गया दायां अलिंद और ये हो गया बायां अलिंद, ये दायां निलय, ये बायां निलय। ठीक है, चलिए जो जलीय जीव हैं उनमें कितने हैं? जलीय जीव में दो, यानी जैसे मछली है, मछली में कितने मछली का हृदय कितने कोष्ठक में बटा हुआ है? तो दो कोष्ठ में। ठीक है, जो जल और थल में बेसिकली रहते हैं, जैसे मेढक, तो मेढक का कितना चैम्बर है? उसमें कितना है? थ्री, कितना है? तीन। ठीक है, दो है तो एक अलिंद और एक निलय। ठीक है, और जब तीन है तो क्या होगा? इस तरह से, यानी निलय एक ही होगा और अलिंद दो होगा, बायां अलिंद और दायां अलिंद। ठीक है, तो पूछ सकता है, मनुष्य का हृदय पूछेगा तो आप चार, है ना, मछली पूछेगा दो और मेढक पूछेगा तो तीन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। श्वसन की प्रक्रिया के दौरान प्रथम चरण में ग्लूकोज कोशिका द्रव में तीन कार्बन अणु में विखंडित होता है, उस अणु का नाम लिखे तो क्या हो जाएगा? पाइरुवेट। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, pyruvate. Lactic अम्ल कहाँ बनता है? पेशीय कोशिका में, ऑक्सीजन का अभाव में। ठीक है, अमीनो अम्ल क्या है? ये प्रोटीन्स टूटता है, है ना, अमीनो अम्ल में पेप्टोन्स जो है वो टूटता है। एथेनॉल कहाँ बनता है, किसके द्वारा? तो ईस्ट के द्वारा बनेगा, ईस्ट में बनेगा, है ना। ठीक है, कब? जब ओ टू की अनुपस्थिति रहेगी तब, ऑक्सीजन नहीं रहेगा तब। चलिए आगे देखिए, मानव रक्त में उपस्थित यूरिया की सामान्य मात्रा होती है सौ मिलीग्राम, बीस मिलीग्राम, तीस मिलीग्राम, है ना, चालीस मिलीग्राम। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी बीस मिलीग्राम। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, मत्स्य का मुख्य श्वसन अंग क्या है? मनुष्य का क्या है? तो मनुष्य का है फेफड़ा, फुफ्फुस। ठीक है, और मत्स्य का क्या है? गिल्स। क्या है? गिल्स। मेढक का क्या है? त्वचा। क्लियर है? चलिए आगे देखिए, प्रकाश संश्लेषण द्वारा किसकी प्राप्ति होती है? प्रकाश जब संश्लेषण होगा तो क्या प्राप्त होता है? तो क्या प्राप्त होता है? वसा, प्रोटीन, ग्लूकोज, प्रकाश। तो क्या होता है? ग्लूकोज। क्या प्राप्ति होती है? ग्लूकोज। खाना का अल्टीमेट भोजन जो है, जो हमारे बॉडी को चाहिए या पेड़ पौधे को चाहिए, वो क्या है? ग्लूकोज चाहिए। ठीक है, C six H twelve O six. चलिए आगे बढ़िए, मैग्नीशियम पाया जाता है, मैग्नीशियम कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन है इसके ए क्लोरोफिल में, दूसरा लाल रक्त कण में, तीसरा वर्णी लवक में और चौथा श्वेत रक्त कण में। तो मैग्नीशियम कहाँ पाया जाता है? क्लोरोफिल में। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number A in chlorophyll. Magnesium कहाँ पाया जाता है? वो क्लोरोफिल में। ठीक है, चलिए आगे देखिए, रेजिन एवं गोंद कहाँ संचित रहता है? पेड़ पौधा में जो रेजिन्स और गोंद रहता है वो कहाँ पे संचित रहता है? फ्लोएम में, कॉर्टेक्स में, छाल में, पुराने जाइलम में। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, पुराने जाइलम में। ओल्ड जो जाइलम होता है उसी में रेजिन्स या गम जो होते हैं वो छुपे होते हैं। चलिए, दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं। दो तंत्रिका कोशिका है, ये मान लो तंत्रिका है, ठीक है, तो ये जो तंत्रिका है इसमें ये नाभिक है, ये इसको डेंड्रॉन बोलेंगे, है ना। फिर ये इस तरह से आएगा, इसको बोलेंगे एक्सन। क्या बोलेंगे? एक्सन। और ये लास्ट में इस तरह से हो जाएगा, जिसको बोलेंगे हम लोग लास्ट वाले पार्ट को सिनेप्स। क्या बोलते हैं? सिनेप्स। तो एक का सिनेप्स और दूसरे का डेंड्राइट्स यानी द्रुमिकाग्र, उसी में वो दोनों आपस में मिले होते हैं। ठीक है, ये क्योंकि लंबा चेन है, ये लंबा चेन है, तो इतना एक न्यूमेर, एक दो तीन अनेकों कोशिका इस तरह से लगा हुआ है। ठीक है, तो दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं? सिनेप्स। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है? पादप हार्मोन इसमें से कौन है? इंसुलिन देखिए ये हार्मोन है, लेकिन ये पादप हार्मोन नहीं है। ठीक है, ये कहाँ से निकल रहा है? अग्नाशय से। ये कहाँ से निकल रहा है? अग्नाशय से। चलिए, ये थायरोक्सिन थायराइड ग्रंथि से निकल रहा है। एस्ट्रोजन जो है वो क्या हो रहा है? ये अंडाशय से निकल रहा है। कहाँ से निकल रहा है? अंडाशय से निकल रहा है, यानी मनुष्य में हो रहा है। साइटोकिनिन जो है वो क्या है? एक तरह का पादप हार्मोन है जो कोशिका विभाजन में सहायक है। ठीक है, चलिए देख लीजिए हम लोग थोड़ा सा क्या क्या। पहला जो है ये उसका नाम है ऑक्सिन। क्या नाम है? ऑक्सिन। ऑक्सिन क्या है? हार्मोन है, पादप हार्मोन है। ऑक्सिन लिख लीजिएगा आप, ऑक्सिन। और ये जो पादप हार्मोन ऑक्सिन है ये किसके लिए है? बढ़ने के लिए, यानी लंबाई बढ़ाने के लिए। ये ऑक्सिन का क्या काम है? लंबाई में वृद्धि करती है। तो ये अग्रभाग में रहता है, जो चीज़ बढ़ रहा है वो उसके टिप पर रहता है, ठीक है, अग्रभाग पर रहता है, ठीक है। ठिनगुनी हम लोग ठनगुनी कहते हैं, उस पर ठिनगुनी पे रहता है, ठीक है। तो ऑक्सिन जो है वो क्या करता है? वृद्धि करने में सहायक होता है। पेड़ पौधा का जो वृद्धि हो रहा है उसके सहायक है कौन? ऑक्सिन। उसके बाद दूसरा है गिबरलिन। क्या है? गिबर, गिबरेलिन। गिबरलिन जो है वो क्या है?
ये रोक, ये क्या करता है? तना में वृद्धि करता है। पेड़ पौधा का जो तना है उसमें क्या करेगा? वृद्धि करेगा। किसके, कौन करेगा? जिबरलिन या गिबरलिन, ठीक है। उसके बाद जो तीसरा है साइटोकाइनिन, क्या होगा? साइटोकाइनिन। तो साइटोकाइनिन जो है वो कोशिका विभाजन में सहायक है। किसमें? कोशिका विभाजन में। अब ध्यान में रखिए, ऑक्सिन भी वृद्धि बढ़ाने में सहायक है, गिबरलिन भी वृद्धि है, मोटापा बढ़ा रहा है, साइटोकाइनिन भी क्या है, कोशिका विभाजन करके उसको बढ़ा रहा है। तो ये सब क्या है? वृद्धि हार्मोन है। ये सब क्या कर रहा है? वृद्धि कर रहा है, ठीक है। तो वृद्धि हार्मोन है तो स्पंदन हार्मोन कौन है जो उसकी जो वृद्धि है उसको रोकता है, कौन रोकता है? तो वो ये तीनों क्या है? वृद्धि हार्मोन है, तीनों क्या है? पादप हार्मोन है, ऑक्सिन, जिबरलिन या फिर गिबरलिन और साइटोकिनिन, ठीक है। चलिए, दो हार्मोन है जो कि क्या है, दो हार्मोन है जो कि आपका वृद्धि को रोक, रोकता है। क्या करता है? वृद्धि को रोकता है। पहला एब्सिसिक अम्ल, एब्सिसिक, एब्सिसिक अम्ल, तो ये क्या करता है? रोकता है वृद्धि को। ये क्या करता है? एब्सिसिक अम्ल रोकता है, ठीक है। और दूसरा क्या है? इथिलीन, इथिलीन, इथिलीन यानी इथिलीन जो है वो क्या करता है? वो फल पकाने में सहायक है। इसमें फल पकाने में, फल को ये क्या करता है? पका देता है। फल पकाने में यूज होता है किसका? इथाइलिन का। और एब्सिसिक अम्ल क्या है? ये पत्तियों का मुरझाना, उसको गिरा देना, इसका प्रयोग होता है, यानी ये वृद्धि को रोकता है, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? साइटोकिनिन। इसका सही आंसर क्या हो गया? साइटोकिनिन। चलिए आगे बढ़िए। मस्तिष्क उत्तरदायी है। मस्तिष्क किस चीज़ के लिए उत्तरदायी है? सोचने के लिए, हृदय स्पंदन के लिए, शरीर का संतुलन बनाने के लिए। तो क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी, ठीक है। अब चलिए, सोचने के लिए जो है वो कौन काम करता है? अग्र मस्तिष्क। मस्तिष्क का तीन भाग होता है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, दूसरा क्या है? मध्य मस्तिष्क, और तीसरा है पश्च मस्तिष्क। यानी अग्र मस्तिष्क मतलब फोर ब्रेन, मध्य मस्तिष्क मतलब मिड ब्रेन, और पश्च मस्तिष्क का मतलब होता है हिंड ब्रेन। क्या होगा? हिंड ब्रेन। अच्छे, अग्र मस्तिष्क जो है वो सोचने के लिए, याद रखने के लिए, है ना, यूज होता है। मध्य मस्तिष्क जो है वो आँख और कान की सेंसिटिविटी के लिए यूज होता है, ठीक है।
तीसरा पश्च मस्तिष्क। पश्च मस्तिष्क जो है वो क्या क्या है? पोन्स है उसमें, मेडुला है उसमें, पोन्स हो गया, मेडुला हो गया और सेरेबेलम हो गया। यानी सेरेबेलम को बोलते हैं अनुमस्तिष्क। क्या बोलते हैं? अनुमस्तिष्क। और ये मेडुला तो मेडुला है, पोन्स को पोन्सी बोलते हैं, ठीक है। तो इन लोगों का काम क्या है? इसमें जो, अ, मेडुला है, मेडुला, मेडुला जो है, मेडुला का काम क्या है? वो अनैच्छिक क्रिया, जैसे हृदय का धड़कना, ठीक है, पपनी फड़कना यानी आईलिड का फड़कना, तो ये सब क्या है? अनैच्छिक क्रिया, जो शरीर के अंदर क्रियाएं हो रही हैं जिस पर आपका कंट्रोल नहीं है, वो कौन करा रहा है? सब मेडुला करा रहा है। क्या करा रहा है? मेडुला। उसके बाद क्या है? पोन्स, है ना। पोन्स क्या करता है? मैसेज का काम करता है। किसके बीच? ब्रेन से बॉडी को। बॉडी को अगर मैसेज पहुंचवाना है तो किससे पहुंचवाया जाएगा? पोन्स से। ब्रेन का भाग है पोन्स, वही पहुंचाएगा ब्रेन का मैसेज किसके पास? बॉडी के पास, ठीक है। उसके बाद सेरेबेलम। सेरेबेलम का मतलब हो गया अनुमस्तिष्क। सेरेबेलम का मतलब अनुमस्तिष्क। अनु, और इसका सबसे इम्पोर्टेंट काम है कि ये आपको, आपके बॉडी को बैलेंस बनाने में सहायता प्रदान करता है, खड़ा होने में सहायता प्रदान करता है। कौन? सेरेबेलम यानी अनुमस्तिष्क। क्लियर है? चलिए उसके बाद थोड़ा सा और जान लेते हैं। क्या जानेंगे इसमें कि आ, फोर ब्रेन हो गया, मिड ब्रेन हो गया और हिंड ब्रेन हो गया। हिंड ब्रेन में भी देख लिए, पोन्स हो गया, मेडुला हो गया, ठीक है, उस अनुमस्तिष्क हो गया। अब देखिए यहाँ पे एक हाइपोथैलेमस है, दो ग्रंथि है, हाइपोथैलेमस और दूसरी ग्रंथि जो है इसमें पीयूष ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड, ये दोनों ग्लैंड है, ठीक है। पिट्यूटरी ग्लैंड जो है, पीयूष ग्रंथि जो है, वो क्या, कौन सा हार्मोन को रिलीज करता है? वृद्धि हार्मोन को। किसको? वृद्धि हार्मोन। कौन करता है वृद्धि हार्मोन को? पिट्यूटरी ग्लैंड यानी पीयूष ग्रंथि, ठीक है। चलिए हाइपोथैलेमस का काम क्या है? निकाल करके, है ना, किसका? एंजाइम्स को निकालना और उस हार्मोन्स को सॉरी निकालना और उसको पिट्यूटरी ग्लैंड को दे देना, या फिर पिट्यूटरी ग्लैंड से हार्मोन्स को निकालने के लिए उसको उकसाना, बताना, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, हम लोग देखते हैं नेक्स्ट।
तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मस्तिष्क उत्तरदायी है सोचने के लिए भी, हृदय स्पंदन के लिए भी, शरीर संतुलन बनाने के लिए। शरीर संतुलन बनाने के लिए कौन काम करेगा? अनुमस्तिष्क। हृदय स्पंदन के लिए कौन करेगा? मेडुला ऑब्लांगाटा। और सोचने के लिए कौन करेगा? अग्र मस्तिष्क। अग्र मस्तिष्क। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। ग्वाइटर अथवा घेघा पनपता है। ग्वाइटर जो रोग होता है वो किसके कारण पनपता है? चीनी की कमी से, आयोडीन की कमी से, रक्त की कमी से, मोटापा से। तो किसके कमी से होगा? आयोडीन के कमी से, ठीक है, ग्वाइटर रोग, ठीक है। चलिए आगे देखिए, हार्मोन स्रावित होता है। हार्मोन्स कहाँ से स्रावित होता है? अंतर्स्रावी ग्रंथि से, बहिर्स्रावी ग्रंथि से, नलिका ग्रंथि से, इनमें से कोई नहीं। तो हार्मोन्स कहाँ से निकलता है? अंतर्स्रावी ग्रंथि से, यानी इंडोक्राइन ग्लैंड से, ठीक है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। आगे देखिए, कौन सा पादप नियंत्रक फल बेचने वाले द्वारा उपयोग किया जाता है? तो फल को पकाना है तो पकाएगा कौन? इथाइलिन से, ठीक है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे देखिए, थायरोक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए कौन सा तत्व आवश्यक है? तो थायरोक्सिन के लिए यानी थायराइड ग्रंथि से होता है, तो थायरोक्सिन जो हार्मोन निकल रहा है उसका संश्लेषण कौन सा तत्व करता है? आयोडीन, है ना, इसीलिए आयोडीन की कमी से घेघा रोग हो जाता है, ठीक है। चलिए, which element is necessary for synthesis of thyroxine hormone? तो कौन होगा? आयोडीन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, मानव में डायलिसिस थैली है, तो मानव में डायलिसिस थैली को क्या बोलेंगे? नेफ्रॉन। क्या बोलेंगे? नेफ्रॉन, ठीक है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन एक अंतःस्रावी और बाह्य स्रावी ग्रंथि दो प्रकार की होती है? मतलब एक ही है जो कि अंतःस्रावी भी है और बाह्य स्रावी भी है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अग्नाशय, यानी पैंक्रियाटिक ग्लैंड जो है वो क्या है? अग्नाशय जो है वो अंतर्स्रावी भी है और बहिर्स्रावी भी है, बाह्य स्रावी भी है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, पत्तियों का मुरझाना किस हार्मोन के प्रभाव के कारण होता है? अभी हमने देखा किसके कारण? ए बी ए यानी एब्सिसिक अम्ल के कारण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, वृद्धि हार्मोन का स्राव किस ग्रंथि से होता है? वृद्धि हार्मोन किससे निकलता है? तो वृद्धि हार्मोन निकलता है पीयूष ग्रंथि से। काम क्या है वृद्धि हार्मोन का? वृद्धि में सहायक होता है, ठीक है। दूसरा क्या है? थायराइड ग्रंथि से थायरोक्सिन हार्मोन निकलता है और ये थायरोक्सिन का काम क्या है? मेंटेन करता है आपके शरीर, हम लोग के शरीर में किसका? आयोडीन के लेवल को, ठीक है। एड्रेनलिन ग्रंथि से क्या निकलता है? एड्रीनलिन निकलता है, है ना। एड्रीनलिन, एड्रीनल ग्रंथि, ग्रंथि से क्या निकलेगा? एड्री, एड्रीनलिन, ठीक है, एड्रीनलिन हार्मोन।
ठीक है, एड्रेनालिन हार्मोन। ठीक है, इसका काम क्या है? ये हमारे बॉडी में अचानक आए हुए, अचानक सिचुएशन ऐसा क्रिएट हो जाए, अचानक आया हुआ सिचुएशन से लड़ने में सहायता प्रदान करता है। कौन? एड्रेनालिन ग्रंथि से निकला हुआ एड्रेनालिन। ठीक है, चलिए, थायरोक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए कौन सा तत्व आवश्यक है? जल्दी बताइए, अभी हमने आपको बताया है। ठीक है, कौन सा होगा? चलिए कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करें। आगे देखिए, मस्तिष्क का मुख्य सोचने वाला भाग कौन सा है? तो मस्तिष्क का, का मुख्य सोचने वाला भाग कौन सा है? प्रमस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, मेरुरज्जु, अग्र मस्तिष्क। कौन सा है? अग्र मस्तिष्क। कौन है? अग्र मस्तिष्क। ठीक है, चलिए आगे देखिए, अनैच्छिक क्रिया जैसे रक्तदाब, लार आना तथा वमन यानी उल्टी जैसे मस्तिष्क के किस भाग द्वारा नियंत्रित होता है? जो अनैच्छिक क्रिया, हृदय का स्पंदन वगैरह सब, तो किसके द्वारा होगा? ऑप्शन क्या है? हाइपोथैलेमस, मेरुरज्जु, मेडुला, पीयूष ग्रंथि। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मेडुला, है ना। इसका सही answer option number C, medulla. चलिए, ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। ठीक है, अब हम लोग आ, कल फिर हम इसी समय पर हम लोग मिलेंगे, है ना, नेक्स्ट अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर के। दो सीरीज और mcq का आएगा आ, science का, है ना, उसके बाद हम लोग देखेंगे इंग्लिश का। ठीक है, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के बीच, है ना। Thank you, thank you for the watching.